हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. Friends, आज जो है हम आपको एक liquid fertilizer बनाना बताएँगे जो कि आपके गर्मियों वाले पौधों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इसको जो है अपने मनी प्लांट में और दूसरे इंडोर प्लांट्स में बिना डरे हुए डाल सकते हो और ये बहुत ही आसानी से बन जाता है, इसका असर भी बहुत होता है। तो इसमें जो है मैंने 10 लीटर पानी लिया है, 10 लीटर, और उसमें जो है मैं ये गोबर खाद मिला रही हूँ। गोबर खाद का जो बेसिक नेचर होता है ये गर्माहट वाला होता है, लेकिन जिस ढंग से हम इसको बनाएँगे तो इसकी गर्माहट जो है ये ख़त्म हो जाएगी, बिल्कुल भी नहीं रहेगी। मेरे पास यहाँ पर कोई एग्जैक्ट मेजरमेंट की चीज़ नहीं थी तो मैंने जो है ये एक लीटर का डिब्बा ले रखा है। ये एक लीटर का है, तो अंदाज से हम कर रहे हैं तो 10 लीटर पानी में दो किलो, दो के जी आपको गोबर खाद मिलानी है। कम ज़्यादा थोड़ा बहुत चल सकता है, कोई भी नुकसान नहीं होगा। 10 लीटर पानी में दो के जी गुड़, सॉरी ये गोबर खाद मिलाई है। इसके बाद इसमें गुड़ डालना है, जैगरी। ये गुड़ जो है ये काला वाला रहे तो सबसे अच्छा रहता है, लेकिन काला वाला मेरे पास था नहीं तो मैं इसको पीले वाले को यूज़ कर रही हूँ। ये पीले वाला जो है ये केमिकल से साफ़ होता है, इसलिए इतना इफेक्टिव नहीं रहता है। तो इसमें जो है दो छोटा चम्मच, टू टीस्पून मैंने गुड़ डाला है, जैगरी डाला है। ये जो गुड़ होता है ये माइक्रोब्स की संख्या को तेज़ी से बढ़ाता है, फर्मेंटेशन के प्रोसेस को बढ़ाता है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है इस काम के लिए। फ्रेंड्स, इसको जो है फर्टिलाइज़र को सात दिन, सेवन डेज़ रखना है। डेली आपको इसको एक बार क्लॉकवाइज, एक बार एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है डेली थोड़ी देर तक। इससे क्या होगा, इसके अंदर हवा जाएगी, एयर जाएगी, जो माइक्रोब्स पैदा हो रहे हैं उनको ऑक्सीजन मिलेगी और वो अपनी संख्या को तेज़ी से बढ़ाएँगे और इसमें जो है बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पैदा होने लगेंगे। अब फिर हम आपसे बाद में मिलते हैं। यहाँ पर जो है liquid fertilizer बनाए हुए पंद्रह दिन से ज़्यादा समय हो गया है। आप झाग देख रहे हो, इसका ये अच्छा इंडिकेशन है। और इसको जो है अब हम यूज़ करना आपको बता रहे हैं अपने मनी प्लांट्स के लिए। आप अपने सभी इंडोर प्लांट्स में इसको बिना डरे डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जो है पूरे पौष्टिक तत्व कहते हैं जो हम लोग, वो आ चुके हैं, खूब माइक्रोब्स बन चुके हैं जो कि हमारे प्लांट्स की ग्रोथ के लिए अच्छे रहेंगे। तो अब हमने यहाँ पर साधारण पानी लिया है। हम एक डिब्बा ले रहे हैं, आप जो है ग्लास, कटोरी कुछ भी ले सकते हैं अपने प्लांट्स की संख्या के हिसाब से। तो एक डिब्बा हमने ये पानी लिया है, रेडी पानी, ये वाला liquid fertilizer, और पाँच डिब्बे हमने साधारण पानी लिए हैं, बिल्कुल साधारण पानी। मतलब एक डिब्बा मैंने जो लिक्विड बनाया था वो लिया है और पाँच डिब्बे मैंने साधारण पानी लिए हैं और इसको मिलाया है। <clears throat> इसमें जो है नाइट्रोजन की मात्रा तो है ही, साथ में दूसरे भी न्यूट्रिएंट्स काफ़ी सारे आ गए हैं, माइक्रोब्स पैदा हो गए हैं जो कि हमारे मिट्टी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसको आप काफ़ी दिन तक यूज़ कर सकते हो, कोई भी डरने की बात नहीं है कि वो ख़राब होगा, बस उसको आप चलाते रहना। चलिए अब हम इसको अपने स्प्रे बॉटल में भर लेते हैं, फिर आपके साथ दिखाते हैं आपको। इसको जो है आप हर सात दिन में, सेवन डेज़ में डालिएगा। इससे आप फोलियर स्प्रे भी कर सकते हो, अपने मिट्टी में भी डाल सकते हैं। साथ में आपके जो सब्जियों वाले प्लांट्स हैं उसमें भी इफ़ेक्टिव रहेगा। अब चलिए यहाँ पर हमने अपना मनी प्लांट रखा है। यहाँ पर धूप थोड़ी कम आती है, यहीं पर मैं परमानेंटली रखे रहती हूँ अपना। फ्रेंड्स, इसमें जो है पत्तियों के जो नीचे की साइड होते हैं, ये देखिए ऊपर का साइड है, नीचे की साइड जो होता है छोटे-छोटे छेद होते हैं जिनको कि स्टोमेटा बोलते हैं। तो वहाँ से ये जो न्यूट्रिएंट्स खींचते हैं बहुत तेज़ी से। तो इसको आप, ये जो हम कर रहे हैं ये फोलियर स्प्रे कर रहे हैं, आप हर हफ्ते ये फोलियर स्प्रे कर सकते हो, साथ में मिट्टी में भी इसको आप बिना डरे डाल सकते हो। ये जो liquid fertilizer बना है ये बिल्कुल बेकार नहीं जाएगा, ये जब तक आपके पास है तब तक इसको यूज़ करते रहना, कोई नुकसान नहीं होगा। ये जो liquid fertilizer ये ख़त्म हो जाएगा आपका, नीचे जो है गोबर आपके वो जो बच जाएगा, सॉलिड जो होगा, आप उसमें थोड़ा सा पानी फिर से मिला करके और थोड़ा सा मात्रा में आधा चम्मच गुड़ डाल करके फिर यूज़ कर सकते हैं, जब तक उसका थोड़ा सा भूरा भूरा दिखता रहता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से ऑर्गेनिक चीज़ों से आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, साथ में आपकी मिट्टी भी बहुत अच्छी रहेगी, कोई भी नुकसान नहीं होगा इससे। फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे एक नई जानकारी के साथ। Bye bye.